नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियोस से मैं आपको कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या देखना चाहिए इसके बारे में बता रहा हूं, आज उससे आगे की चीज शेयर करूंगा जो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था। किसी भी भाव से रिलेटेड क्वेरी अगर आपकी हो, मान लिया आप चौथे भाव से संबंधित क्वेरी करना चाहते हैं, चौथे भाव से संबंधित कुछ देखना चाहते हैं, तो कैसे गोचर कैसे देखना है हमको, ये एक देखने के लिए बहुत जरूरी है। चौथे भाव से संबंधित यानी हमारे मकान का काम होगा या नहीं होगा, ये चीज आपने देखनी है, तो कैसे देखें। हमारी, हम व्हीकल खरीद पाएंगे या नहीं खरीद पाएंगे, ये आपने देखना है, तो कैसे देखें। माँ का सुख होगा या नहीं होगा, ये देखना है, तो कैसे देखें। विदेश में रहेंगे या यहाँ रहेंगे देखें तो कैसे देखें। तो ये सब चीज देखने के लिए यानी जिस भी भाव से संबंधित आपकी रिलेटेड क्वेरी है उसके स्वामी से आपको गोचर देखना है, किसका, गुरु का और सूर्य का। गुरु जो होता है वो ब्लेसिंग का कारक है, सूर्य काम होने के लिए होता है। तो अगर आप चौथे भाव की क्वेरी आपकी है और प्रॉपर्टी के बारे में आप देखना चाहते हैं या व्हीकल के बारे में आप देखना चाहते हैं, तो चौथे भाव का स्वामी जो हो, उस स्वामी जो जन्म कुंडली में आपके जहां है, उससे आज की तारीख में आप गुरु का गोचर देखें और सूर्य का गोचर देखें। जन्मकालीन चौथे भाव के स्वामी से। जन्मकालीन चंद्रमा से तो गोचर देखते ही हैं हम, जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर देखने का तो हमारा है ही है, कहते हैं चंद्रमा मनसोजात, यानी चंद्रमा का से तो गोचर आपने देखना है। फल दीपिका में बताया भी गया है कि यूं तो हम हर लगन से गोचर देख सकते हैं, हर ग्रह से गोचर देख सकते हैं, पर चंद्रमा से प्रधानता दी गई है। इसी प्रकार आपको ग्रहों से गोचर भी देखना है। अगर आपको पांचवें भाव से संबंधित काम है कि आपका शेयर्स का काम होगा या नहीं होगा, लॉटरी का काम होगा नहीं होगा, इस तरह की इन्वेस्टमेंट आपका अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा, अगर पांचवें भाव से संबंधित आपका काम है तो पांचवें भाव का स्वामी आप सेलेक्ट कर लीजिए, फिर देख लीजिए कि वो जन्मकालीन कुंडली में कहाँ बैठा हुआ है डी वन चार्ट के अंदर, और उससे गोचर देखिए गुरु का और सूर्य का आज कैसा है। अगर गुरु का और सूर्य का गोचर उससे सही चल रहा है, किस किस भाव में सही होता है, किस किस भाव में सही नहीं होता, ये अष्टक वर्ग वाले चैप्टर में दिया हुआ है फल दीपिका बुक के अंदर, वहां से आप इसको कांटेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। सपोज कीजिए कि पांचवें भाव का स्वामी बनता है शुक्र, तो शुक्र से गुरु का गोचर आपने देखना है, सूर्य गोचर आपने देखना। शुक्र से गुरु का गोचर कहाँ अच्छा होता है, शुक्र से सूर्य गोचर कहाँ अच्छा होता है, ये आप जान अष्टक वर्ग वाली किताब में देख सकते हैं। इसी प्रकार चंद्रमा से आपको देखना पड़ेगा, चंद्र से गोचर भी इंपॉर्टेंट है कि चंद्र से गुरु का गोचर दूसरे, पांचवें, सातवें और नवें भाव में अच्छा होता है, सूर्य का गोचर तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। तो ये आप चेक कर लीजिए, अगर ऐसा है तो आपका काम बन जाएगा, कोई काम बनने में कोई रुकावट नहीं आएगी आपके।
तो ये जरूर आपको ध्यान रखें कि किसी भी भाव के बारे में या जिस भी भाव की संबंधित चर्चा चले उसके बारे में आपने देखना हो तो उसके स्वामी से गुरु सूर्य का गोचर जरूर देखें और जन्मकालीन चंद्रमा से भी उसका गोचर, गुरु और सूर्य गोचर चेक कर लें, जो कुंडली में चंद्रमा जहां पर। अब बहुत प्रश्न आता है कई बार कि लोग आते हैं पास में पूछते हैं कि जी मैं एक्टिंग करना चाहता हूं, एक्टिंग के लिए क्या देखें। बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्टिंग के लिए बहुत आता है, बहुत लोगों की प्रेडिक्शन कराने के लिए बोलते हैं कि एक्टिंग के लिए क्या देखा जाए। तो उसके लिए सबसे बढ़िया चीज है ग्रह। देखिए कौन सा भाव, भावेश और दाता ग्रह, ये तीन चीजें, कारक ग्रह और दाता ग्रह, ये चार चीजें हैं जो हमको देखनी है। तो अब आपको तीसरा भाव इंपॉर्टेंट है क्योंकि कला का भाव होता है, पांचवा भाव इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक्टिंग का भाव होता है। तो तीसरा भाव देखना है, पांचवा भाव देखना है। तीसरे भाव का स्वामी कहाँ गया है, त्रिकोण में है, लाभ भाव में है, कहाँ बैठा है वो देखना है। पांचवें भाव का स्वामी लाभ भाव में गया है, त्रिकोण भाव में गया है, केंद्र में गया है, कहाँ बैठा है वो चेक करना है। जब आप वो सब चीज चेक कर लेंगे तब तीसरा और पांचवा भाव तो आपने देख लिया, फिर उनका भावेश आपने चेक कर लिया कि भावेश कहीं पाप कतरी में तो नहीं है, भावेश पे किन ग्रहों की दृष्टि है, भावेश केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में है या छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा है। फिर कारक देखेंगे, तीसरे भाव का कारक मंगल होता है, पांचवें भाव का कारक गुरु होता है, उनको चेक करेंगे। उसके अलावा दाता ग्रह भी हैं। दाता ग्रह कौन कौन से हैं? बुध। बुध का देखना बहुत जरूरी है क्योंकि बुध वाणी का कारक है और एक्टिंग में वाणी का रोल बहुत होता है। कई लोगों की वाणी बहुत अच्छी होती है, बोलने का तरीका बहुत अच्छा होता है, कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है, तो वो बहुत सफल हो जाते हैं। तो बुध का रोल बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है। चंद्र, चंद्र का रोल भी होता है। चंद्र में कलाएं होती हैं, चंद्र भावनाओं का कारक है, मन का कारक है। जितने अच्छे सेंटिमेंट्स आप दिखा सकेंगे, जितने अच्छे इमोशंस आप दिखा सकेंगे एक्टिंग के अंदर, उतने ही एक्टिंग में आप सफल होने बनेंगे। शुक्र फेम का कारक है। तो ये भी दोनों ग्रह आपको देखने हैं। अगर बुध, चंद्र और शुक्र भी ठीक ठाक हैं, मैं ये नहीं कहता कि बहुत ज्यादा अच्छे हैं, बहुत ज्यादा अच्छे मिलना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक ठाक है मतलब वो बहुत ज्यादा दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से पीड़ित नहीं है, छठे आठवें बारहवें भाव में नहीं है, और तीसरा और पांचवा भाव भी अच्छा है, तो आप निश्चित रूप से एक्टिंग में सफलता पा सकेंगे। अब आता है एग्जाम क्लियर करेंगे या नहीं करेंगे। जैसे मैं आपको इसका एक दूसरे वाले में एग्जाम्पल दूंगा कि यूपीएससी एग्जाम के बारे में बहुत क्वेरी आती है कि साहब यूपीएससी एग्जाम दिया है वो हम क्लियर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि बहुत सी कुंडली में आपने देखा होगा कि लगन उनतीस डिग्री कुछ मिनट का होता है या जीरो डिग्री चालीस मिनट का है, यानी एक डिग्री से कम है और उनतीस डिग्री से ज्यादा है, तब क्या करें? तब कुंडली को घुमा लेना चाहिए, लगन को घुमाकर देखना चाहिए और फिर देखना चाहिए कि इस इंसान की वाणी कैसी है, स्वभाव कैसा है, और वो जातक से कंफर्म करें, फिर आप उसका लगन फिक्स करें। किसी का लगन उनतीस डिग्री चालीस मिनट आया है, तीन नंबर का लगन है, तो क्या करना है आपको? तो लगन को चार बना के भी एक बार चेक कर लीजिए, कर्क लगन बना के भी चेक कर लीजिए। अगर मिथुन लगन था उसका और उनतीस उनतीस डिग्री से ऊपर का लगन की वैल्यू है, तो एक बार कर्क लगन बना के भी चेक कर लीजिए कि कर्क लगन से कुंडली ठीक आती है। या किसी का लगन अगर जीरो डिग्री चालीस मिनट का है या जीरो डिग्री तीस मिनट का है, एक डिग्री से कम है, तो उसको एक पहले लगन पे ले जाइए। अगर मान लिया मिथुन लगन की कुंडली है और वो जीरो डिग्री तीस मिनट का है, तो वृषभ लगन का लगन चार्ट बना लीजिए, उसको चेक कर लीजिए, कुछ इंसिडेंट्स चेक कर लीजिए। वाणी के लिए दूसरा भाव देखिए, स्वभाव देखिए, लगन का देखिए, चंद्रमा देखिए, तो वो मन का भावनाएं बता देगा। लगन जो है वो आपको सारी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक बता देगा और स्वभाव बता देगा आपको। वो आप चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि भाई इसकी कुंडली जो है वो कौन से लगन की होनी चाहिए। और अगर उसी की बैठती है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जब भी लगन उनतीस डिग्री से ऊपर हो या एक डिग्री से कम हो तो हमको लगन को घुमा के चेक कर लेना एक बार चाहिए, अगर वो कुंडली ठीक से नहीं बैठ रही है। सिविल सर्विस के लिए क्या देखें? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोग आज के डेट में मैक्सिमम यूथ का सपना होता है कि भाई हम सिविल सर्विस का एग्जाम पास करें, आईएएस बने, आईपीएस बने, आईएफएस बने, या रेवेन्यू सर्विस में जाएं, अच्छी सर्विस में जाना चाहते हैं, क्लास वन ऑफिसर बनना चाहते हैं। तो उसके लिए क्या चीज हम देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कुंडली के अंदर। तो कुंडली में सूर्य और गुरु का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सूर्य गवर्नमेंट का कारक होता है, सरकारी नौकरी का कारक होता है। गुरु आशीर्वाद का कारक है। गुरु के आशीर्वाद के बिना तो कुछ होता ही नहीं है। तो सूर्य को देखना जरूरी है, गुरु को देखना जरूरी है कि इनकी कुंडली में प्लेसमेंट कैसी है, ये बली हैं या नहीं है, ये छठे आठवें बारहवें भाव में तो नहीं, कम से कम आठवें बारहवें भाव में तो नहीं है, या दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से ग्रस्त या युत तो नहीं है, पीड़ित तो नहीं है, राहु केतु एक्सिस में तो नहीं है। तो ये चीज देखना जरूरी है कि सूर्य और गुरु की क्या पोजीशन आपकी कुंडली में है, वो जरूर देख लें। तीनों त्रिकोण देखें। तीनों त्रिकोण मतलब हुआ पहला, पांचवा और नवा भाव। ये तीनों को एक बार चेक कर लीजिए कि इनके स्वामी आठवें बारहवें भाव में तो नहीं बैठे, छठे भाव में तो नहीं बैठे, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में ही गए हैं, कहीं और तो नहीं गए, बहुत ज्यादा पीड़ित तो नहीं है। तो तीनों त्रिकोण चेक कर लीजिए। अगर तीनों त्रिकोण में से दो त्रिकोण भी आपके नॉर्मल मिल जाते हैं आपको, तो समझिए ठीक है, सूर्य गुरु ठीक मिल गया, दो त्रिकोण नॉर्मल मिल गए आपको, छठा भाव चेक कीजिए कि छठा भाव कंपटीशन का भाव होता है और उसका स्वामी चेक कीजिए, उसका कारक चेक कीजिए। छठे भाव का कारक मंगल भी होता है और शनि भी होता है, तो उनको भी चेक कर लीजिए आप। तो भाव, भावेश और कारक, ये तीन चीज तो बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको कई वीडियो से बताता चला आ रहा हूं कि वो तो आपको देखनी देखनी है। और दाता ग्रह, भाव, भावेश, कारक और दाता ग्रह। दाता ग्रह मीन्स कौन से ग्रह इन्वॉल्व हैं उस चीज को देने के लिए। जन्मकालीन दशा देखनी भी बहुत आवश्यक है। जिस समय बच्चा पैदा होता है उस समय उसकी कौन सी दशा चल रही थी वो देखना बहुत जरूरी है। चंद्रमा जिस नक्षत्र में था उसके स्वामी की दशा मानी जाती। तो जिस ग्रह की दशा चल रही थी वो ग्रह छठे भाव में बैठा है, आठवें भाव में बैठा है, बारहवें भाव में बैठा है, केंद्र त्रिकोण या लाभ भाव में प्लेस्ड है, कहाँ प्लेस्ड है, वो देखना भी बहुत आवश्यक होता है। अगर ग्रह की दशा आपको अच्छी मिली है जन्म के समय तो आपके थोड़े बिगड़े हुए काम भी होते हैं तो भी सफल हो जाते हैं। और कई बार किसी किसी इंसान को जन्मकालीन दशा बहुत आठवें भाव में बैठे ग्रह की दशा मिलती है, बारहवें भाव में ग्रह की बैठे की दशा मिलती है, या छठे भाव में बैठे ग्रह की दशा मिलती है, तो ऐसे में काम बनते हुए भी बिगड़ने के चांस होते हैं। तो जन्मकालीन दशा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये आप बिल्कुल नोट करके रख लीजिए कि जब भी कोई कुंडली देखें तो उसमें जन्मकालीन दशा भी एक बार नजर डाल लें कि जन्मकालीन दशा किन भावों की इसको मिली है। उसका चाहे कैरियर देखें, चाहे उसकी पढ़ाई देखें या कुछ भी देखें, तो उसके लिए जन्मकालीन दशा अवश्य देख लेनी चाहिए। कारक से अंतर्दशानाथ का एक्सिस देखें, छह आठ या आठ दो बारह का ना हो, उसमें परेशानी हो सकती है। और कारक से अंतर्दशानाथ को देखना बहुत जरूरी है। अगर हम आयु की बात करते हैं, विवाह की बात करते हैं, तो जो कारक है इसका, आयु का कारक है शनि, विवाह का कारक है शुक्र, उससे अंतर्दशानाथ कहाँ चल रहा है? अगर छठे आठवें बारहवें में है तो हम कह सकते हैं कि अभी समय नहीं है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए। पीएचडी का भी मैं आपको बता देता हूं कि पीएचडी के लिए भी आपको बुध देखना जरूरी है, नवा भाव, नवे भाव का स्वामी गुरु और तीनों त्रिकोण। जैसे कई लोग पीएचडी करते हैं तो वो पूछते हैं जी हमारी पीएचडी कंप्लीट हो जाएगी नहीं हो जाएगी, तो उसके लिए नवा भाव जरूर देखें, क्योंकि नवा भाव से पीएचडी देखी जाती है। पांचवें भाव से हायर एजुकेशन, चौथे भाव से प्राइमरी एजुकेशन, दूसरे भाव से घर की एजुकेशन, जो घर में उनको संस्कार मिलते हैं बच्चे को, वो दूसरे भाव से देखे जाते हैं। नवे भाव से वो एजुकेशन जो आप फीस खर्च करके नहीं पढ़ते, जो उसमें आप स्कॉलरशिप आपको मिलती है, ऐसी पढ़ाई आप करते हैं, या किसी कंपनी तरफ से आप ट्रेनिंग पर जाते हैं। तो पीएचडी में वही होता है। तो पीएचडी के लिए बुध देखना जरूरी है, क्योंकि पढ़ाई का कारक है, विद्या का कारक है, नवा भाव और नवे भाव का स्वामी।
गुरु, क्योंकि कारक नवे भाव का वही है। और तीनों त्रिकोण पर नजर डालना जरूरी है। तीन में से दो त्रिकोण आपके ठीक होने चाहिए, यानी त्रिकोण के स्वामी जो हैं वो अच्छी जगह प्लेस्ड होने चाहिए। छठे, आठवें, बारहवें भाव में ना हो, लाभ भाव में हो, केंद्र भाव में हो और दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित ना हो। तो आज का वीडियो हम यहाँ तक रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और पॉइंट्स बताऊंगा जो कुंडली देखते वक्त आपको ध्यान देना चाहिए। और इसके अलावा हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।